गुट मॉर्णिंग टेट वोपन यूर सोशल स्टॉडिय्ज बोक अपेज नंबर 12 हमने अपने लेसन पूर और फ्लैग की दिंग की थी जिसमें हमने अपने फ्लैग के बारे में पड़ा हमारे फ्लैग में कितने कलर्स हैं? यस तू कलर्स हैं कौन-कौन से कलर्स हैं? वेरी गुट वाइट एंड ग्रीन फिर हमारे फ्लैग पर टू संबल्स थे isol Id ette सब्मुर्स है in s1 Krescent & 1 Star यह मारे Flags के बारे में बाए था संके बाद उसके बाद के बाद पे बता था हमारा Flags किस ने डिजाइण कि Saturn स बभरी गोड हमारा all टा अमेरries देन के दुए ने डिसाइन किया हैrobiो कि आपने यह भी पड़ा कि हर कंट्री का अपना फ्लैग होता है किसी भी कंट्री का सेम फ्लैग नहीं होता तो यहां पर आपने ऐसा करना है जिसके पिक्चर पेज नंबर 11 पर आपको दी गई यह पाकिस्तान का फ्लैग है यहां पर आपने यहां पर ड्रॉ करना है और जो पाकिस्तान के फ्लैग में तू कलर्स हैं उसी तरह से इनको इस फ्लैग को कलर भी करने हैं नेक्स देखें राइट दी नेम आफ दर कंट्री अंडर इच फ्लैक यूसिंग दर वर्ड बैंक गिवन बिलो केते हैं नीचे आपको यह वर्ड बैंक दिया गया है जिसमें आपको फोर कंट्री के नेम दिये गया है उसके नीचे आपको फोर फ्लैक दिये गया है आपने हर फ्लैक के नीचे उसकी कंट्री का नेम लिखना है जैसे कि हमने अपने चेप्टिर में यह पढ़ा था कि हर कंट्री का अपना फ्लैक होता है इसी तरह से अमेरिका, साओधी अरेबिया चाइना और बंगलादेश के आपको नीचे फलैग दिए गे़े हैं आपने हर फलैग के नीचे उसकी कंटरी का न щоб लिखना है जैसे फुर्स्ट बाला फलैग हम देखेंगे तो हम इसको सर्च करेंगे कि कौन सी कंटरी का फलैग है तो सर्च करने के बाद जब आपको ये बता चलेगा कि ये फ्लैग साओधी अरेबिया का है तो यहां पर लिखा हुआ है साओधी अरेबिया तो ये साओधी अरेबिया आपने यहां से ट्रेस करके इसको यहां पर लिखना है तो इसी तरह से ये तीन फ्लैग्स हैं इनको आपने खुछ सर्च करना है कौन कौन सी country के हैं country names उपर लिखे हैं और फिर आपने इनकी नीचे इनका country name लिखने है first मैंने आपको बता दिये साओधी अरेबिया का है और ये three flags आपने खुच सर्च करने हैं अगर आपको फिर भी पता नहीं चलता कोई information आपको नहीं मिल रही आप मुझसे पूच सकते हैं Okay students, Allah आफिस